हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे OnePlus Nord C E two Lite five G में और M I eleven i five G में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। वन प्लस में है six point fifty nine inch की। रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है और एम आई के है display six point sixty seven inch की। रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। दोनों में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, बट डिस्प्ले क्वालिटी में एम आई बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। प्रोसेसर की बात करते हैं तो वन प्लस का है स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइन्टी फाइव का, सी पी यू है two point two gigahertz octa core का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है छः सौ उन्नीस का। एम आई का है प्रोसेसर मीडियाटेक का डायमेंसिटी नौ सौ बीस का, सी पी यू है two point five gigahertz octa core का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में एम आई बेस्ट है। बैक कैमरा की बात की जाए दोनों का है ट्रिपल, वन प्लस का है मेन कैमरा सिक्सटी फोर का और एम आई का है मेन कैमरा एक सौ आठ का। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो आपको दोनों का मिलता है सोलह का पंच होल कैमरा के साथ में। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो दोनों में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है। वन प्लस में आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, एम आई में है पाँच हज़ार एक सौ साठ एम एच की। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात करते हैं तो आपको वन प्लस में मिलता है थर्टी थ्री वाट का, आईको में है सिक्सटी सेवन वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। दोनों में है कनेक्टिविटी फाइव जी की, रैम सेम है दोनों में छः जी बी और आठ जी बी की, मेमोरी सेम है दोनों की एक सौ अट्ठाईस जी बी की। और आपको वन प्लस में एंड्रॉयड ट्वेल्व मिलता है, एम आई में है एंड्रॉयड इलेवन अपने अपनी यू आई के साथ में। प्राइस की बात की जाए तो वन प्लस का है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एम आई का है प्राइस स्टार्टिंग चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप एम आई का स्मार्टफोन ले सकते हो, ये बेस्ट है। अगर आपका बजट है कम तो आप वन प्लस का स्मार्टफोन भी ले सकते हो।